नमस्ते, Rumi's music cooking and craft में आपका स्वागत है। आज मैं डेकोरेटिव बॉल बना के दिखाऊंगी क्रिसमस डेकोरेशन के लिए। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए कलरफुल फोम शीट, धागा चाहिए मोटा, और चाहिए हमें सीजर और टेप चाहिए और प्लास्टिक के बॉल चाहिए। तो पहले ये जो धागा लिया है इसमें एक नॉट लगा लेंगे और इसको इसके साथ ऐसे रख के और पहले टेप से इसे सेट कर देंगे। ये देखिए, मैंने इसमें ऐसे टेप लगा दिया है, तो ये हैंगिंग के लिए रेडी है। अब फोम शीट को कलरफुल वाले एक एक फोम शीट को ले लेंगे और ऐसे पतला पतला इसमें से स्ट्रिप्स काट लेंगे। तो ऐसे पहले कुछ बना लेते हैं। ये मैंने कुछ स्ट्रिप्स बना लिए हैं और एक गोल सा ब्लू कलर का सर्कल बना लिए हैं और कुछ पत्ते बना लिए हैं। अब बॉल के ऊपर एक एक स्ट्रिप्स खोल के और इसे चिपकाना है और हमें सेंटर तक ही ले जाना है ऐसे। पहले चारों तरफ से ऐसे एक एक करके ये ऑरेंज कलर का स्ट्रिप्स लगा दिए हैं। अब इसके बीच में एक एक ग्रीन कलर के स्ट्रिप्स लगा देंगे। तो ऐसे हर एक में पहले और एक करके ग्रीन लगा देंगे। तो अब एक एक ऑरेंज, एक एक ग्रीन हो गया है। अब एक एक ब्लू लगाएंगे। ये सारे ब्लू भी लगा दिए हैं। अब एक एक ब्लू पत्ता खोल लेंगे और यहाँ से सेट कर देंगे, आधा दूर ले जाके छोड़ देंगे। सारे पत्ते को मैंने ऐसे सेट कर दिया है। अब एक जो जो सर्कल बना के रखे थे उसको अब यहाँ पे चिपका देंगे। तो ये बॉल बिल्कुल कंप्लीट है। तो ये डेकोरेटिव बॉल अब बिल्कुल कंप्लीट है। अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आएगी तो आप इसे लाइक दीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करते ही जो बेल आइकन आते हैं उसे प्रेस कीजिएगा, तो मैं जो न्यू वीडियोस अपलोड करूँगी आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं कोई नए वीडियो के साथ।